स्वागत है ब्रेक के बाद और मेरे साथ मौजूद हैं संजय गुंज्याल जी, आईजी गढ़वाल रेंज। गुंज्याल जी, आपदा आई उत्तराखंड के अंदर और उसके बाद एनडीआरएफ की तर्ज पर एसडीआरएफ का गठन भी हुआ। एसडीआरएफ ने काफी अच्छे भूमिका भी निभाई। आपदा के अंदर आपने भी काफी अच्छा सराहनीय काम किया, लोगों ने कई संस्थाओं ने आपको पुरस्कृत भी किया। इस बीच में आप किस तरह देखते हैं एसडीआरएफ को ज्यादा नवीनीकरण करना या फिर आपदा से निपटने के काम, या फिर जैसे आप लगातार देखते होंगे जल जंगल जमीन के ऊपर कई तरह के पर्यावरणविद भी राजनीति करते हैं, इन सब के बीच में क्या देखते हैं आप, क्या महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए?
जैसे आपने अपने ही क्वेश्चन में तीन चार मुद्दे उठाए हैं।
जी।
एक तो जब केदारनाथ आपदा के बाद, यद्यपि केदारनाथ आपदा से पूर्व भी यहाँ पर कई आपदाएं आ चुकी है, उत्तराखंड अपने आप में आपदा से के लिहाज से बहुत संवेदनशील राज्य के रूप में है और यहाँ पर डिजास्टर से रिलेटेड एक अलग से स्पेशल फोर्स की आवश्यकता रही है और केदारनाथ आपदा के बाद वो फोर्स बनी और एसडीआरएफ को बनाने में एक महत्वपूर्ण योगदान के रूप में मुझे भी उसमें शामिल किया गया।
भी बिल्कुल। जी।
तो एज ए आईजी एसडीआरएफ हम लोगों ने एक ऐसी यूनिट जो कि उत्तराखंड में किसी भी तरह के डिजास्टर, चाहे वो मैन मेड हो, नेचुरल हो, उसमें और जैसे डिजास्टर के रूप में चाहे क्लाउड बर्स्टिंग हो या बाढ़ के रूप में, भूकंप के रूप में, हर तरह के डिजास्टर से लड़ने के लिए या उस पर रिस्पांस देने के लिए एक टेक्निकली साउंड और वेल ट्रेन एक यूनिट का गठन किया गया, वो एसडीआरएफ के रूप में है।
हम्म, भूकंप हो, कुछ भी हो।
और इसमें एनडीआरएफ की तर्ज पे किया गया, लेकिन जो जितने भी राज्य, अन्य राज्य है, करीब पाँच छह राज्यों में एसडीआरएफ है, उन सभी राज्यों की हमने स्टडी करके जो बेस्ट पॉसिबल हो सकता है उस मॉडल को हम लोगों ने यहाँ अडॉप्ट किया है। इसमें हमारे पास पांच कंपनी बन चुकी है और एसडीआरएफ मुश्किल से डेढ़ दो साल के अंदर ही इसने एक अलग पहचान बनाई है। और एसडीआरएफ में हम लोग इक्विपमेंट जो है वर्ल्ड बैंक के माध्यम से हम लोगों ने लगभग 25-30 करोड़ के आसपास इक्विपमेंट खरीदने की जो प्रोसेस है वो अंतिम पायदान पे ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। और जैसे जैसे इक्विपमेंट बढ़ेगा, इनकी जो कार्य क्षमता है और संसाधन की वजह से और बढ़ोतरी होगी। और जो आपने जल, जंगल, जमीन के बारे में कहा है, जैसे कहा जाता है कि एक हमारी जितनी भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ है उसमें एक सामंजस्यता होनी चाहिए। और जैसे जब आँख खोला तो सवेरा वाली बात है, तो जो भी चीज़ें अगर कोई कमी डिजास्टर के लिहाज से या डिजास्टर रिस्पॉन्स, ये बात तो सही है कि गुंजाइश तो है इसमें काम करने की और इसमें कभी देर नहीं होती है।
जी। क्या वाकई में लगता है कोई ऐसी कमी है?
जो अगर कोई कमी रह गई है, अगर विकास की दौड़ में अगर कोई कमी रह गई है तो उसको दूर करने के लिए जब भी आप कार्रवाई करना चाहे कभी देरी नहीं होती है। उसको इस तरह से किया जाए कि जो हमारा संवेदनशील यहाँ का एक तंत्र है, पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोसिस्टम है, उसको देखते हुए ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। और उस लिहाज से जो जितने भी डिजास्टर यहाँ पर इस बीच उसके बाद छोटे छोटे आए हैं, उसमें जो एसडीआरएफ ने एक महत्वपूर्ण रोल प्ले किया है। आज की तारीख में मैं ये कह सकता हूँ कि एसडीआरएफ पूरे देश में बेस्ट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के रूप में हमारे पास है। इसमें जो हमारे पास मैन पावर है
नंदा राजजात यात्रा के अंदर भी हमने देखा था, जो एक सबसे बड़ी भूमिका उसके अंदर रही थी।
हाँ। नंदाराज यात्रा अपने आप में एक उदाहरण है कि इससे पहले जब आज से तेरह साल पहले हुआ था तो उसमें मुश्किल से पाँच हज़ार लोगों ने जूरा गली को क्रॉस किया था, जो पाँच हज़ार से मीटर से पाँच हज़ार पाँच सौ मीटर से ज़्यादा ऊंचाई पे है।
जी।
और उस क्रॉस करने के बाद भी पाँच हज़ार में लगभग जो कैजुअलिटी थी लगभग डबल डिजिट के आसपास थी।
हम्म।
लेकिन इस बार जबकि उससे पाँच गुना पच्चीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने पूरी यात्रा कंप्लीट की, जूरा गली और वहाँ के सबसे हाईएस्ट पॉइंट को क्रॉस किया, लेकिन जो कैजुअलिटी का फिगर था उस पूरे रूट में ज़ीरो था। उसका रीजन भी एक ये था कि एक नहीं, एक जो डेथ हुई थी वो बेसिकली किडनी फेलियर के बाद उसको वहाँ से हम लोग रेस्क्यू करके उसे फिर फाइनली कर्णप्रयाग के पास हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया और दो दिन बाद उसकी डेथ हुई है।
एक एक की किस, किसी एक की डेथ आई थी किडनी फेलियर की वजह से।
तो मैं कह सकता हूँ कि उस रूट में जो डेथ है उसका फिगर ज़ीरो है और उसमें बहुत सारे कम से कम 20-21 ऐसे लोग थे जो कि ऑलमोस्ट सर्टन डेथ के कंडीशन में थे, लेकिन उनको मिनिमम समय पे हाई एल्टीट्यूड से लो एल्टीट्यूड में लाना, जैसे कुछ हाइपो के केसेस थे, कुछ जो है एक्यूट माउंटेन सिकनेस थी या आ, किसी को बहुत ज़्यादा ठंड की वजह से बीमारी थी, तो उनको नीचे लाना और जो गवर्नमेंट के द्वारा उस समय चॉपर सर्विसेज प्रोवाइड की थी, चॉपर के माध्यम से नीचे जहां पर भी मेडिकल हेल्थ सेंटर है वहां पहुंचाया गया।
वो ज़ीरो ज़ीरो है। बिल्कुल। ये जो हम लगातार देखते हैं पर्वतारोहण भी होता है उत्तराखंड के अंदर, उसके अंदर भी क्या भूमिका रहती है जी?
हाँ, उस लिहाज से एसडीआरएफ ने एक छोटी सी यूनिट ऐसी बनाई है कि पूरे देश में अभी ये कहीं नहीं है कि जो हाई एल्टीट्यूड एरिया में जो पर्वतारोही पर्वतारोहण दल जाता है या हाई एल्टीट्यूड एरिया में ट्रैकिंग का दल जाता है और वहाँ अगर कोई घटना दुर्घटना हो जाए या उनके वहाँ से कोई एसओएस कॉल आ जाए बचाव के लिए या हेल्प के लिए कोई कॉल आ जाए, तो उसको रिएक्ट करने के लिए हमारे पास अभी तक कोई अपना यूनिट था नहीं। लेकिन आज की तारीख में हमारे पास माउंटेनिंग से रिलेटेड सारे कोर्सेज कर चुके ऐसा छोटा सा दल है जो कि ऐसे रिक्वेस्ट पे तुरंत रिस्पांस देते हुए उस जगह पे जाकर उनको रेस्क्यू कर सकता है।
जी।
और ये जैसे आईटीबीपी में ज़रूर इस तरह का एक सिस्टम है, लेकिन पुलिस में पूरे देश में कहीं भी इस तरह का नहीं है और उत्तराखंड उस लिहाज से पहला राज्य है जहां पर कि ये करीब करीब 15 से 20 के बीच में ऐसे सदस्य हमने तैयार किए जिन्होंने माउंटेनिंग संस्थान जितने भी है वहाँ पर सारे कोर्सेज कर रखे हैं और इन्होंने एडवांस कोर्स के अलावा विभिन्न हाइट पे, चाहे वो एवरेस्ट ही ना हो, एवरेस्ट में भी ये इनमें से मेंबर हमारे चढ़े हुए हैं और सात हज़ार मीटर से ऊँचे समिट इन्होंने किए हुए, उनका हम लोग एक ग्रुप बनाया है और उनको उससे रिलेटेड इक्विपमेंट भी प्रोवाइड किया है ताकि वो
कितने सदस्यों का दल है वो? पुलिस की इस भूमिका को, जैसे अभी आपने कहा एसडीआरएफ की भूमिका देश में एक अच्छा उदाहरण है, आपको क्या लगता है ऐसे पहाड़ी राज्य है उत्तराखंड में पुलिस की एक बड़ी भूमिका हो सकती है, इस भूमिका से कितना न्याय कर पाते हैं पुलिस?
देखिए, पुलिस का जो रोल है यहाँ पर, क्योंकि दो तरह की पुलिस है, राजस्व और रेवेन्यू पुलिस है, और उत्तराखंड में भी पुलिस का जो रोल है बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए भी है कि कोई भी राज्य हो वहाँ विकास की गति या विकास का पहिया तभी तेजी से घूम सकता है जहाँ पर कि कानून व्यवस्था और अपराध नियंत्रित हो।
जी। जी।
ऐसा हो नहीं सकता है कि कानून व्यवस्था पूरी तरह से खराब हो और विकास में बहुत तेजी से राज्य निकल जाए। विकास का जो पहिया तभी तेज घूमेगा जब कानून व्यवस्था पूरी तरह से कंट्रोल में हो, और उस कानून व्यवस्था को कंट्रोल में रखने के लिए जो पुलिस है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है, इसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है, चाहे राज्य क्राइम प्रोन हो या ना हो, चाहे पहाड़ी क्षेत्र हो या प्लेन एरिया हो, अपने आप में जो पुलिस की का रोल है उत्तराखंड में वो असंदिग्ध है। और पुलिस में क्वालिटेटिव चेंजेस लाने के लिए यहाँ के जो हमारे नॉन गजेटेड ऑफिसर्स है या जो पुलिस फोर्स है उसको मोटिवेट करने के लिए हम लोग विभिन्न तरह के कार्यक्रम लगातार करते रहते हैं।
जी। बिल्कुल, दो कार्यक्रम मैंने आपके देखे, उसमें एक आपने मोबाइल ऐप शुरू की पुलिस को हाईटेक करने के लिए, जनता को जोड़ने के लिए, और एक इसमें सबसे बड़ा आपने वन पुलिस के पुलिस ऑफ द मंथ भी कुछ ऐसे स्टार्ट किया था आपने,
और ये जो है, हाँ, वो जो यस यस you right, आप सही कह रहे हैं। ये दोनों जो उदाहरण दे रहे हैं, जो police man of the month है, बेसिकली इसके पीछे आइडिया था कि जो हमारे नॉन गजेटेड जितने भी पुलिस ऑफिसर्स हैं उनके अच्छे कार्यों को उभारा जाए और पूरे महीने में जिसने भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई काम किया है उसको महीने में कार्यों की समीक्षा करके उसको सम्मानित किया जाए। जनपद लेवल पे अलग सम्मानित होते हैं और रेंज लेवल पे मेरे द्वारा भी एक पुलिसमैन ऑफ द मंथ को डिक्लेयर किया जाता है और उसे बाकायदा हम सम्मानित करके पुरस्कार देने के बाद उसके पोस्टर्स जगह जगह विजिबल जगह पे लगाते हैं और उसकी वजह से जो बाकी उनके साथी है वो भी मोटिवेट होते हैं। इसी तरह से जो हमारे रिटायर्ड पुलिसकर्मी हैं उनके लिए हम एक समारोह आयोजित करते हैं कि रिटायरमेंट से पहले जितना भी उन्होंने पुलिस में अपनी सेवा के दौरान जो अच्छे कार्य किए उनको याद करते हुए उनको ससम्मान विदाई देने का कार्यक्रम हम लोग रखते हैं ताकि उनमें एक मोटिवेशन, उनका जो मॉरल है वो बढ़ा रहे। और जो आपने मोबाइल ऐप कहा था वो पुलिसिंग को और इफेक्टिव बनाने के लिए टेक्नोलॉजी को कैसे यूज किया जाए उस लिहाज से ये मोबाइल ऐप है।
मोबाइल ऐप,
इस ऐप में मात्र एक टच के माध्यम से आप पुलिस से जो कई तरह की सेवाएँ हैं, चाहे वो आपके घरेलू नौकर का वेरिफिकेशन हो या एम्प्लॉय का वेरिफिकेशन हो या आपके वहाँ पर कोई छेड़छाड़ की घटना हो रही है या ट्रैफिक की समस्या है उसके बारे में जानकारी दे सकते हैं, या अगर कहीं कोई क्लाउड बस्टिंग या फिर आ, मौसम की जानकारी हो या डिजास्टर से रिलेटेड हो या रूट डाइवर्जन हो, इसकी सूचनाएँ पा सकते हैं।
किसी भी तरह के डिजास्टर, हम्म
और उसमें छोटे छोटे जैसे कभी कोई सामान आपका खो जाता है, मिसिंग हो जाता है, मोबाइल खो जाता है या फिर डॉक्यूमेंट्स खो जाते हैं, तो ऐसे जो गुमशुदगी है वो भी रजिस्टर्ड मात्र मोबाइल से किए जा सकते हैं। उसके लिए आपको किसी थाने, चौकी या पुलिस अधिकारी के पास जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है और रिसिप्ट भी उसी में आपको प्राप्त हो जाता है।
गुंजियाल जी, एक समय बहुत कम है, एक दूसरा पहलू आता है, जैसा आपने नवीनीकरण किया है पुलिस विभाग के अंदर, क्या कुछ नए आगे आपको आवश्यकता महसूस होती है कि यार अगर ये होता तो और भी ज़्यादा अच्छा होता?
देखिए, पुलिस में सुधार की लगातार गुंजाइश रहती है, लेकिन बेसिकली पब्लिक के बीच में पुलिसिंग के साथ साथ परसेप्शन भी कैसे पॉजिटिव किया जाए। पॉजिटिव परसेप्शन के लिए ज़रूरी है कि जैसे आपका इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया का भी उतना ही इम्पोर्टेंट रोल है, लेकिन साथ में हमारे जो पुलिस है इनके वेलफेयर के साथ साथ इनको कैसे इनकी क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट किया जाए, उसके लिए हम लोग लगातार सतत प्रयासरत है और हम लोग चाहेंगे कि पब्लिक और पुलिस दोनों मिलकर जो अपराध मुक्त समाज की दिशा में काम करें।
लेकिन कुछ सालों में आपने देखा होगा उत्तराखंड बनने के बाद हालांकि जैसे देहरादून के अंदर आबादी बढ़ी है, बाहर से लोग आए हैं, क्राइम का एक ग्राफ बढ़ा है।
देखिए, मैंने जैसे कहा ना कि फ्लोटिंग पॉपुलेशन बढ़ रहा है, जो क्राइम और लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड चैलेंजेस लगातार बढ़ रहे हैं, इंटरनल सिक्योरिटी के लिहाज से जो चुनौतियां हैं वो आप देखते हैं पूरे देश में या पूरे विश्व में लगातार जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उनके लिए बढ़ रहे हैं। ऐसे में पुलिस वहीं उस समाज में इफेक्टिव हो सकती है जहां पर कि पब्लिक का पूरा सपोर्ट ले, और पब्लिक का सपोर्ट लेने के लिए पुलिस को ही आगे आना पड़ेगा, उसका परसेप्शन सही हो, उसका जो रवैया है वो सही हो, और इस तरह से हम लोग अपराध मुक्त समाज के दिशा में काम हम लोग मिलके ही कर सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता है कि दोनों अलग अलग काम करें। उसी समाज में पुलिस ज़्यादा बेटर कर सकती है जहां आपस में कॉपरेशन और विश्वास रहे। उसके लिए इमेज ऑफ पुलिस है वो बेटर हो और जो परसेप्शन है वो बेटर हो, और हम लोग जो पुलिस में क्वालिटेटिव चेंजेस या गुणात्मक सुधार लाने के लिए जो संसाधन की आवश्यकता है या उनके वेलफेयर मेजर्स है उसको हम लोग अपनी प्राथमिकता में रखें तो यकीनन हम लोग काफ़ी बेटर एक सिस्टम ला सकते हैं।
समाज। धन्यवाद गुंजियाल जी। संजय गुंजियाल जी मेरे साथ मौजूद थे, आईजी गढ़वाल रेंज है। जिस लिहाज से गुंजियाल जी ने भी कहा कि यदि किसी भूमाफिया और खनन माफिया को राजनीतिक सपोर्ट नहीं है, पुलिस प्रशासन अपने स्तर पर काम कर रहा है, तो हम कैसे किसी भी सरकार को दोषी करार दे सकते हैं। लेकिन सब ये जांच का विषय है। बहरहाल जिस लिहाज से पुलिस प्रशासन अपने स्तर पर हाईटेक करने के लिए मोबाइल ऐप का यूज उसने शुरू किया है और पुलिस कर्मियों को पुरस्कृत करने के लिए कार्य के कार्यक्रम शुरू किए गए हैं, वो जरूर एक सराहना का विषय हो सकता है। लेकिन अभी भी भू माफिया, खनन माफिया या फिर ग्राफ के बढ़ते लंबे चौड़े ग्राफ को देखते हुए हम कह सकते हैं कि अभी भी युद्ध स्तर पर कार्य करने की आवश्यकता महसूस होती है। नमस्कार।